नमस्कार, स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रत्नसेन भारती। आज हम बात करेंगे DRDO के द्वारा बनाई गई कोरोना की दवा के बारे में। इस समय पूरे देश में कोरोना की दूसरी लहर आ चुकी है और पूरी देश एक तरह से हम कहें कि उसकी चपेट में है। हर दिन कोरोना संक्रमित मरीजों की संख्या में लगातार वृद्धि हो रही है। कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए कोरोना वैक्सीन को सबसे बड़ा हथियार माना जा रहा है। यही कारण है कि DRDO की तरफ से विकसित की गई एंटी कोरोना ड्रग्स 2DG को डीसीजीआई यानी कि director control general of India ने हाल ही में कोरोना के इलाज के लिए अनुमति दे दी है। DRDO में 2DG ड्रग्स के प्रोडक्ट डायरेक्टर वैज्ञानिक डॉक्टर सुधीर चंदाकर और WHO के शीर्ष वैज्ञानिक सौम्या स्वामीनाथन ने बताया कि भारत में बढ़ते कोरोना के बीच ड्रग्स 2G की कैसे तैयार किया गया और उसकी क्या-क्या खासियत है, हम आगे उसके बारे में विस्तार से जानेंगे। उन्होंने बताया कि अप्रैल 2020 में जब कोरोना की लहर शुरू हुई थी तभी हमने इस दवाई पर काम करना शुरू कर दिया था। हमने देखा कि 2DG दवा के इस्तेमाल से वायरस के ग्रोथ सेल के अंदर पूरी तरह से रुक जाती है। इसके बाद हमने डीसीजीआई से इसके क्लिनिकल ट्रायल की मंजूरी मांगी। हमें मई 2020 के फेज़ टू ट्रायल की इजाज़त मिली और अक्टूबर 2020 तक फेज़ टू का ट्रायल किया गया, जिसके बहुत अच्छे नतीजे आए। इस दवा के स्टैंडर्ड केयर के साथ देने पर यह ज़्यादा फ़ायदा पहुंचा रही है। इस दवा की शुरुआती जांच को लेकर उन्होंने बताया कि हमने जो ट्रायल किया है वो माध्यम से लेकर गंभीर मरीजों पर इलाज किया। हमारा ट्रायल अस्पतालों में भर्ती मरीजों पर हुआ है और सबको बहुत फ़ायदा हुआ। अभी तक किसी ने भी नुकसान की जानकारी नहीं मिली है। हमारी दवा बहुत सुरक्षित है। दूसरे चरण में हमने देखा कि मरीजों की रिकवरी रेट भी बढ़ी है और तीसरे फेज में मरीजों की ऑक्सीजन पर निर्भरता में कमी आई है। जब उनसे पूछा गया कि यह 2DG ऑक्सीजन की निर्भरता को कैसे कम करता है, तब उन्होंने कहा कि जो वायरस से संक्रमित सेल्स होते हैं वहाँ ये दवा ज़्यादा मात्रा में पहुँचती है और वहाँ वायरस के ग्रोथ को रोकती है। चाहे शरीर के जिस हिस्से में वायरस हो, जैसे ग्लूकोज फैलता है वैसे ही वायरस भी फैलता है। वायरस के ग्रोथ के लिए जो ऊर्जा चाहिए होती है उसको कम करता है, जिससे वायरस प्रसार नहीं कर पाता। इसके अलावा जो नया वायरस बनता है उनके प्रोटीन को भी ये दवा नष्ट कर देती है। फेफड़े में भी कोरोना वायरस हमला करता है और 2DG वहाँ भी जाती है। इसका असर ये होता है कि ऑक्सीजन पर मरीज की निर्भरता कम हो जाती है। 2DG दवा कैसे काम करता है इसके बारे में बताते हुए डॉक्टर ए के मिश्रा ने बताया कि किसी भी टिश्यू या वायरस के ग्रोथ के लिए ग्लूकोज का होना बहुत ज़रूरी होता है, लेकिन अगर उसे ग्लूकोज नहीं मिलता तो उसके मरने की उम्मीद बढ़ जाती है। इसी को हमने मिमिक करके ऐसा किया कि ग्लूकोज का एनालॉग बनाया। वायरस इसे ग्लूकोज समझकर खाने की कोशिश करेगा, लेकिन ये ग्लूकोज नहीं है। इस वजह से वायरस की मौत हो जाएगी। यही इस दवाई का बेसिक प्रिंसिपल है। साथ ही उन्होंने कहा कि इस दवा के ऑक्सीजन की कमी भी नहीं होती है। जिन मरीजों को ऑक्सीजन की ज़रूरत है उन्हें इसको देने की बात फ़ायदा होगा और वायरस की मौत हो जाएगी। इससे इन्फेक्शन का चांस बहुत कम होगा और मरीज जल्द से जल्द रिकवर होगा। डॉक्टर ए के मिश्रा ने बताया कि इस दवा के तीसरे फेज के ट्रायल के अच्छे नतीजे आए हैं। इसके बाद इसके इमरजेंसी इस्तेमाल की मंजूरी मिली है। उन्होंने कहा कि हम इसे रेडीज के साथ मिलकर ये कोशिश करेंगे कि यह हर जगह हर नागरिक को मिले। ए के मिश्रा ने कहा कि इस दवाई को हर तरह के मरीज को दिया जा सकता है। हल्के लक्षण वाले कोरोना मरीजों को भी या गंभीर मरीज सभी को इस दवाई को दे दी जा सकती है। बच्चों के इलाज में भी ये दवा कारगर होगी। हालांकि उन्होंने कहा कि बच्चों के लिए इस दवा की डोज अलग होगी। तो ये थी कोरोना मरीजों को लेकर DRDO की तरफ से बनाई गई टू डी दवा की जानकारी। बिहार और बिहार से जुड़ी हुई और भी ऐसे ही जानकारियों के लिए बने रहे Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।